Hi everyone, let's read the question. The question is, आपके पास दो इक्वेशन है, इसे सॉल्व करना है। तो देखिए एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करना है इसको। तो फर्स्ट इक्वेशन है a x plus b y is equal to a plus b by two. इस टू को उस साइड ले जाओ तो ये हो जाएगा two a x plus two b y is equal to a plus b. This is my equation number one. Second equation three x plus five y is equal to four, यह इक्वेशन नंबर टू। तो अब इसमें क्या करें, अब हम इसमें किसी भी एक वेरिएबल को एलिमिनेट करेंगे, जिसको भी एलिमिनेट करेंगे उसका कॉफिशिएंट को बराबर रखेंगे। तो मैं x को एलिमिनेट करना चाहता हूं, तो क्या करें, इक्वेशन वन को x का कॉफिशिएंट बराबर करूंगा, तो इक्वेशन वन को मैं मल्टीप्लाई करूंगा किससे, इसको मैं करूंगा मल्टीप्लाई थ्री से, थ्री से, सिंपल थ्री से, समझे। तो क्या हो जाएगा देखिए, six a x plus six b y is equal to three times a plus b. ये हो गई इक्वेशन नंबर थ्री। अब इक्वेशन टू को x का कॉफिशिएंट बराबर करना है तो किससे मल्टीप्लाई करूं इक्वेशन टू को, टू ए से, तो ये हो जाएगा six a x plus ten a y is equal to, ये हो जाएगा, मैंने किया गया टू ए से किया तो ये एट ए हो जाएगा, इक्वेशन फोर। अब ये दो इक्वेशन है, सब्ट्रैक्ट कर दो, मैं आगे लिखता हूं अगले पेज पे, सिक्स ए एक्स, अगले, अगले पेज नहीं है तो यहीं पे लिखना पड़ेगा, सिक्स ए एक्स यहां पर लिखता हूं, six a x plus six b y is equal to three a plus three b, और यहां पर है six a x plus ten a y is equal to, ये हो गया एट ए। सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये हो गया माइनस, ये भी हो गया माइनस, ये भी हो गया माइनस, ये पूरा कैंसिल हो गया, एक्स हो गया एलिमिनेट। अब क्या बचा हमारे पास, ये y को लेंगे कॉमन और ये हो जाएगा six b minus ten a, y को कॉमन लेंगे, ये हो जाएगा six b minus ten a. समझे क्या हुआ, कोई डाउट तो नहीं है, ठीक है। उसके बाद मैं इज इक्वल टू करूंगा, यहाँ पर क्या है, ये थ्री ए है और ये माइनस एट है तो माइनस फाइव ए हो जाएगा, तो ये हो जाएगा minus five a plus three b, समझे, minus five a plus three b. आगे मैं ऊपर सॉल्व करूंगा, देखिए तो यहाँ पर y है, ब्रैकेट में है six b इसको मैं ना यहाँ से टू कॉमन ले लेता हूँ। ये एक काम करो, y की वैल्यू कितनी आ गई, three b minus five eight में डिवाइड करूंगा six b minus ten a. अब मैं क्या करूंगा, three b minus five a divide में डिनोमिनेटर देखो यार ऊपर जैसा थोड़ा थोड़ा लग रहा है, तो मैं नीचे क्या करूंगा, टू को लूंगा कॉमन और ये हो जाएगा three b minus five a, तो ये कैंसिल हो गया और y क्या हो गया वन बाई टू, समझे, y आ गया वन बाई टू। और इस y की वैल्यू को मैं पुट करूंगा इक्वेशन वन में करो या टू में करो, टू में ज्यादा आसान है क्योंकि यहाँ पे a और b नहीं है। तो put y is equal to one by two in equation two, तो ये हो जाएगा three x plus five by two equal to four five by two, तो यहाँ पे थ्री एक्स हो गया four minus five by two, तो ये हो गया eight minus five by two, three x equal to eight minus five यानी थ्री बाई टू, तो ये वन बाई टू आ गया, मतलब x भी आ गया वन बाई टू। सॉल्व करोगे तो, तो x one by two, y one by two, answer है B option. Hope you got this. आसान क्वेश्चन था लेकिन खुद पहले करना, डीएचए देखना बाद में, पहले खुद सॉल्व करना है इसको। बहुत आसान क्वेश्चन है, खुद कर लोगे, गारंटीड है ये। Okay, hope you understand this question. Thank you very much.